वो मीडिया ट्रायल करने की बजाए उनको अपनी लीगल तीम वो बोल रहे कि उनकी पास बहुत बढ़ी लीगल तीम है उनकी लीगल तीम को लेके पुली स्टेशन पहुंचना चाहिए और उनकी लीगल तीम को लेके कोर्ट पहुंचना चाहिए अगर उनके पास जितने भी स स法वूप है उनको बोलो कि कोट में साबित करें जब वो पो इसके पहुचेंगे लिए पाफ पी में बना के दिखा سकते हूं थरी ल HOL किया इसके आधिल आउ जोसे कि इसके नाम पर आप वार आधा कि एसके न बार दोरा हो तो आपको जाता चिये और आप तो पुली स्टेक्शन चाहता हूं। मैंने बोला यह सारी बाते बाद में आता हूं। उसक उसक मैंने शेरवाइसे बात करें कि जब हमारा रजिस्ट्रेशन हुआ तो मुबह आया था। शेरवाइसे। सब साथ में टेबल फेट है। शेली सब एपरेसान। मैंने कह था वाही कोई काराबार चाहिए तो बताना participating मैं इंगवनलाणा आइ सिफादी कर रहा है। और मैंने बोलाना जै मुझे स्टटीनिए जस्टेश ओन्हास रहा तो य। ली नहीं देते तुमारे गवा नहीं है। क्योंकि को incluso BL 59 निकाने मुझे पता ही निकान में चाहिए मुझे मालूमी नहीं है फिर मुलाना चले गए हमारा दो करके वह मैसो चला गए मैं मुंबई कि देना नहीं किसी भी हालत में रहने आधेना नहीं मैं कहती हुआ आपके मजय मुद यूदा की मुझा नाजी प्लीज आ भाहर आईए वरना मुझे आपका नाम बताना पड़ेगा और आके चैसे हैं आपने आदेर आपको लेकर आया था वो अटल के रूम में और आपने निका कर आया था बगर दो दोगवा चाहिए था ना वो नहीं थे मैं सड़ भी गड़ मांगती रही मांगती रही अब अब तो ये तो मेरा शौरी हुआ ना अला के सामने तो शौरी हो गया ना अब ये नहीं हो सकती है नहीं बड़ मैं बताना चाहिए उन्होंने कहा रहा कि मुझे पता नहीं था आप लोगों से में अरोफ करूंगा जो आपने कर उन्लों में से सवाल पूछा कि आप तो बेगुना है पर भी छे मैने की जेल काटनी पड़े आप लोगों को इस तरह कि सवाल मीडिया को शोभा नहीं किता आप आप मीडिया करमियों पर मुझे शरम आती है तो जो भी सवार आप करें मर्यादा के डारेंट में इसके मैं पूछना चारे थी वो रिपोर्टर कौन है आप कैसे सवाल करें या आप पब्लिक के सामें किसी के भी इमेज को क्या डामेज करना चाते हो क्या आप कि सवाल का जवाब दिया अदिल ने क्या ये जवाल का इसे सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब कि बोल भी कैसे क्या क्या आधि रुक्त włas ने क्या व्ही यून cricket कर दिया गया कि आडिल को सब मालूम था रोज हमारे एक मेहना रोज वीडियो कर पर बात होती है हार रो उसको मालूम था उसको मता था कि मैं उस से बड़ी हो साथ साल उसने कल निस साल बोला प्रियंका है वैसे तुम और मैं मैं तीस साल का हूं मैं यह हूं मैं वह हूं बहुत सारा प्यार में वो पुरा फसाया मुझे और रिटेश से मेरी शादी हुई थी या नहीं हुई थी मैं रिटेश को लगाती हूं रिटेश बताएंगे आप लाइब आएंगे अभी जहां पर वो है और वो आपकी सवाद पर जवाब करें वीडियो वीडियो दिखाया है कि आप और राकी पहरे ले रहा है और मंत्र चल रहा है उसके बाद एक सट्यूटिकेट विश्ट विए जिखाया है जो कोड का है तो इसके बात प्रस विडियो दिखाया है तो वो पुलिस के पास प्रस क्यों नहीं हिया पहले साथा कुशिन दूसरी बात फॉर वो वीडिया में आके स्पा वह बता है था कि हम लोगों का एक प्राइडल सून था जो सीन रिख्रेशन था वर उस ताइम मैं और राखी मिले तो यह सारी चीजे थी मैंने पहले भी बता जुका हूं और यह में कि ऐसा इसा इसा जाल शारी चीजे उसको पता थी और उसने बहुत स्मार्टी इसको यूस क जाना है तो इसमे बहुत पी nuances को लिखि कर हाँ ऑर इसमें बहुत स्मार्टी यह सारी चीजे उ going a technological कियू पेहले सिर्य का ड़ेशन आर्फ बात इंपकी कियू सारी चीजे मैं कैसे मागा तेख रमी आप है और इसमें ऐय अपनी बात कैरा हूं च्चिजे इनतीको यह था था यह लोगों को देता नहीं हूँ क्योंकि मैं काई लिए अच्छा नहीं लगता है क्योंकि अब कोई ले बन्ना हुद के आकर मुझे बोलने लगे का मैं अपने तो देने शगा हूँ तो पर रिस्पेक्ट बो मैं क्योंकि राकी अफोर्स राकी लॉयल है उसके अठी बहुत ही अच्छी लगी है मैं ओन और पैलकी तो पर राकी से मेरा कोई यह रिलेशन है शीज ए अभरेट इस लीए मैं ये पूब एखा रहा हूँ, ये मेरा पासकून है, इसे में स्टैंपिश है आपको किस देड में मैं, किस देड में, मैं उस तो हुग मैं था, इके, वो ग्रीस में था, जैड येड उस में पीछ में आप देखो कि मेरी इंफली हुई है, I guess, मेरे स्टॉला को मेरे इंफली हुई है निए ग्रीस में और इंडेन एक्ष को मैं रोमानिया के लिए ट्रावल किया हूं उन्हों नहीं हुआ किया हूं जाए लिए वो यहां लड़कों के साथ मैंने यह देखा मुझे मारने की कोशिश की डुबाई में यहां पर नहीं दिया रो जो इरानी मैं किसी का नाम नहीं ले सकती और इरानी लड़की अपना वह उसको बीप कीजिगा प्लीज बिकोज अकारिंड इस लड़की का नाम ने उसकी गर्फरन ने मैं दुनिया सो बताना चाहते सुना वाच्छे जो तुम लोग मुझे है ना सोचते हो मे लिए छे मेना वह अपनी गर्फरेंड का रेप कर रहा था उसकी गर्फरेंड पांच साल उसके साथ रही उसको नहीं पता था उसने मेरे साथ चादी करी उसमें अपनी गर्फरेंड को जूड़ बोला मुझे भी जूड़ बोला मुझे का वो मेरी फ्रेंड है उसको कहा रा मैं ठोखरे खाखा के बॉलीवुड में आई हूँ, आइटम सॉंग बोले, रियालिटी शोज बोलिये, मैं मैंनत करके आई हूँ, मैं जहां जाती ही, हो जाती ही, चाइल्ड जिसको बोलते हैं, मैं कभी चाती नहीं हूँ, लेकिन वो मेरे साथ हो जाती है, उसका इस आदमे में फायदा उठाया, जूठी शादी मेरे साथ, उसको बॉलीवुड में जाना था, मुझे इतना मार मारा है इस आदमी ने, इतना मार मारा है, सलमान से मिला, शारुक से मिला, फरा खान को गले पे चड़ गया था इक दिन चाती पे, इसका क्याना है कि वो अ आबु दाबी पूरा आबुदाबी सक्षी है लास्यार आइफा अवार्ड में जब सल्मान खान आये तो उन्होंने मुझे गले लगाया था मैंने सल्मान जी को आदिल से मिला था आदिल को सल्मान ने ऐसा करके हाथ मिला कैसा जांद रखना ऐसा बोला था भाई नहीं पूरे अवाम के सामन करें यह उन्होंने बॉला मैंने दूर से नेखा है पूंच मितर की दूरी से डेका था मुला में नहीं नहीं मेरा खतन मुहान मैं पोट नुख स upsideonal के साथ common कि ऑनने करी यह नहीं आइक आपने गरता है उनक्राफ को बताया क्यों नहीं को बताया क्यों नहीं बात करी यह वह फिर इसने बला के don't be sad, you are a nice girl I want to marry you दूसरे दिल I love you, I want to marry you I want to live with you मैं तरे साथ रहना चाहता हूं उस वक्त मेरा दिल नरम हो गया मैंने का चलो ठीक है इसने ये सारी चीज़े तो करी है लेकिन बंदा शादी करना चाह रहा है उस वक्त मैंने अपना मन बदल दिया वो मुझे गोवा लेकर गया मैं गोवा गए मेरे function के लिए वो वहाँ by car पोंचा शेहली भी पोंची मैं मेरी मां के साथ गई थी मैंने उस वक्त मां को नहीं बताया गोवा में वो दो मौलाना को लेकर आया वोटल कॉन से थी हूँ मैं आपको बता दूँगी कॉन से वोटल में मैं रुखी थी CCTV फूटेज भी आप देख सकते हैं वहां पे एक साल पुरा में दो मौलानों को लेकर आया मैंने बोला अगर आप A आप ने बोला मुझे वहां पर शादी करे लगिए यह वो करें लिया नहीं करेंगे तो मुझे मीडिया में तो जाऊंगी जांगी में प्ली मैं में वह बस्कार्सका से अधे सयमामा का वी कहां स drop in है डैंड कि मुझे आनना अड़कर मुझे देख कर डर ये जो राकर सामां हें करेंगे अब होगा भी को ओअ से दया किया है और ये मेरे से निकाक करना चाहिता है मैं भी इन्य इनसे करना चाहिता है आप अल्ला पो जवाब देंगे किया आप मेरा निकाह नहीं कराना चाहरें जब हम दोनों राजी हैं तो वो बोलते कि आदिल खांद्रणी क्या बोलते हो तो वो बोलता है कि हाँ मेरा मुझे निकाह करना है हाला कि मेरे बार सब जानते है रिधेश के बारे मेरी जिस्दगी मेरी जिन्दीगी एक खुली एक खिताब है सब मैं करकि यह इंग से अरिम शब्रेयुस फ्र Archie करे के ळिए दिन और मुंट्र नीशिम कौन है और है और लहां पर कोई है क्लिनिक अपर ना थी हमारा agreement हुआ था तो उन्होंने का राकी तू तो छोटी गाड़ी में गुमती अच्छा नहीं लगता मैं तुझे एक गाड़ी गिफ्ट करना चाहती हूं तो आदिल का बिजनस था चोटा मोटा सेकेंड कार के देता था तो ये लोग भाई बहन आपस में थे तो उन्हों म मुझे मुझे शैली ने बोला कि यू कम यहर आई वोट गिफ्ट यू कार मैंने का मैंने का जरूत नहीं है मैंने का शैली आप एक काम कर लो कार आप है ना मुंबई बेज दो बट अब मुझे नहीं पता कि वहां पर क्या शडेल तर रच्छा जा रहा है आदिल खान दुर आप इरी अव हुब होंदी आपको क्या लो कार में इस बना करने को यह को में सब्सक्राइब लेकिन प्लान के रखा था अ कैसे शडेंटर रचाना है कैसे जार ढ़लना है हमें दूद्पृत्य बच्ची नहीं हूँ मैं दुद्पीती बच्ची नहीं हूँ बड़ जाल मुझे नहीं दिखाई दिया मैं गई शरम आती है मुझे भाई के सामने बोलते हैं मुझे क्राइम खाफ था इसलिए मैं आपने भाई राजिव खेंची को यहां से लेकर गई साथ में टिकेट बना उसने उसका मैंना मैंन पूरा दूर इनका एक बंदा आया मैं आगर रूम में थे बाहर से लॉक मार के चला गए जो फिर मेरे साथ हुआ मुझे नहीं लगता आप लोगों को बोलने के बोलना चाहिए मुझे इसके गवाद तीन लोग है उर्फी जावेद राजीव खेश जी और शैली जिनों मु मेरे साथ वो हुआ इस तीन गंटे लगे उसको मेरे कपड़े है फाड़ने में सारी चीजे करने में मैं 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 दुनिया की लड़कियों को न delay लाती हूँ मैं कैसे बाहर जाके बोलूं की मेरे साथ क्या हुआ कौन मानेगा क्या होगा मैंने बहला अब मै उस स्यूक्त मैं पुलिस में जाओंगी और मैं कंप्लेंड करूंगे हर चीज मैंने उर्फी को तुरंट फोन किया उर्फी रो रोगे उर्फी में क्या करू उर्फी मेरी बेस्ट थी तभी उर्फी नहीं बहुत अभी से अभी तभी कार बेज रही हूं तू आज़ा तू होटल तेरा चेंज करना देती हूं तू आज़ा अभी का भी तुझे महमा से कार बेज रही हूं भाई बिल्कुल आप कुछ लेना आपनो गुर्फी से मैं हिंदू धर में पैदा हुई मेरी मा जया सावन्त मेरे डड़ी आनन्त सावन्त फिर मेरी मा जो है जिसस में बिलीफ करने लगी हम लग बॉन क्रिश्चन तो नहीं लेकिन मा के साथ पुरा घराना जुड़ा रहता है जिसे मा बिलीफ करने लगी तो मैं भी बिलीफ करने लगी तो हिंदू से जीसस में बिलीफ करने लगी है शादी मेरी एक मुस्लिम लड़के से हुई तो शादी निकाह होने के बाद क्या मेरा फर्ज नहीं बनता है कि मैं इसलांग धरम की रिस्पेक्ट करूँ मैं नमास पड़ू पती ने जो मुझे निकाह जब कराते हैं कबूले कबूले के साथ साथ ला इला इला ला मुहमद रसुल अल्ला वो पढ़ाते हैं तो क्या मैं नमाज ना कड़ू नमाज पढ़ना भी मुझे आगलने सिखाया वो मुझे केते हिंदू थी ये हिंदू है कृश्चन है मुसलमान है ये मैंने आपको बताया मैं शौक हूँ ये ही मीडिया है ना जिन्होंने मेरा सपोर्ट किया था ये ही मीडिया है जिसको मैंने सारे सबूत दिये थे अब नवेरा माहें नवाप है न दुनिया में कोई है मैं सालों से मीडिया में हूं खिसका बिगाड़ा है मैंने कभी किसी का नहीं बिगाड़ा किसी के सब बुरा नहीं किया सारे सबूत हमेशा आपको देते गई आपको सारे सबूत देने के बाद भी आप लोग आँख बंद करके कैसे बोल सकते हो कि आप तो बेगुना थे छे मेने में अंदर रहें क्या हमारे देश का कानून आप लोग उनको ललकार रहे हो कि वो लोग ने आदिल को बगर सबूत क क्या मेरे पास कोई सबूत नहीं थे आदिल ने मुझ पे इतने मार पिटाई करी थी शादी के एक मेने के बादी मार पिटाई शुरू हो गई थी लेकिन मैं तो हूं राखी सावन्द कॉंडर वर शेगल कौन मानेगा मेरी बात कौन मानेगा मेरी बात लीचे इंस्टाग्राम हर्जे के लिखते हैं अचा पहला पती था इसका तो घर कभी नहीं बसेगा अभी तो शादी भी नहीं पहले लिखके आ जाता है इसका तो घर कभी इसको भी चोड़ेगी इसको भी लूट लेगी पहले ही अभी तो शादी भी नहीं पहले से ही बोलना आदिल की उस ताम पे सिस्टर थी शेली आज वो उनको दोस कहते हैं और दुश्मन कहते हैं कि अज़ोगोंने कल जो आदिल का प्रेस कॉंफरेंस हुआ था उससे रिले के मैं उससे प्रेस कॉंफरेंस नहीं कहूंगी एक मीडिया ट्रायल कहूंगी और आज हम जो बैटे हैं हम लिमिटेड चीजों पर ही बात करेंगे और बहुत ही शॉट और ये प्रेस कॉंफरेंस रहेगा ज्यादा लंबा नहीं रहेगा हमें आने की जरुवत नहीं थी तुकि हमने जो कहना था हमने पुली स्टेशन में कहा है मैटर अभी कोट में सब्जिविस्ट है इसलिए हम उस केस से रिलेटे जादा बात नहीं करेंगे और हम आगे क्या करने वानी वोंगी परेंगे तो आपनों को आगिल ने जो कर कहा है उससे रिलेटेर आप जो सवाल कुछेंगे जो हमें लगेगा की बात करनी करेंगे और ज्वादा हमें डीटेर में जाए हमें कोई उसको सपाई देनी की ज़रत नहीं है हम जो भी करेंगे लीगली उसका जवाब देगे